आप देख रहे हैं NTV America. क्या फिर से एक बार फिर मास्किंग का दौर लौट रहा है? ये सवाल इसलिए उठ रहा है क्योंकि जिस तरह से COVID 19 के न्यू वेरिएंट के बाद हालात बन रहे हैं, उससे एक बार फिर इसे लेकर डिस्कशन शुरू हो चुकी है कि क्या अब वक्त आ गया है कि आप फिर से मास्क लगाएं। जी हाँ, यूएस में एक बार फिर से COVID 19 का ग्राफ बढ़ने लगा है। इस बीच एक्सपर्ट्स ने मास्क को लेकर लोगों को अलर्ट कर दिया है। एक्सपर्ट्स के मुताबिक हाई रिस्क इंडिविजुअल्स को अब मास्क लगाना बहुत ज़रूरी है और इसके साथ ही साथ एक्सपर्ट्स हॉस्पिटलाइजेशन के बढ़ते ग्राफ को देखते हुए केयर टेकर को भी सावधानी बरतने की सलाह दे रहे हैं, जहां वायरस हाई लेवल पर है। आपको बता दें कि यूनिवर्सल मास्किंग की सलाह दी जा रही है। डेटा के मुताबिक यूएस में 85 से ज़्यादा काउंटीज जो है न्यू COVID केसेस के मीडियम थ्रेशोल्ड पर हैं और इसमें से वन फोर्थ काउंटी जो है अकेले फ्लोरिडा में है। यानी देखा जाए केसेस लगातार बढ़ रहे हैं, चाहे हम टेक्सास की बात करें या फिर फ्लोरिडा की, यहाँ पर कोरोना वायरस का जो न्यू वेरिएंट है वो तेज़ी से फैल रहा है। एक्सपर्ट्स ने कहा है कि अगर आप बाहर जा रहे हैं, मार्केट में जा रहे हैं तो मास्क ज़रूर लगाएं। और वहीं न्यू वैक्सीन डेवलप करने और अभी COVID 19 वैक्सीन पर काम कर रही कंपनीज को अवार्ड दिए जाने की तैयारी है और ये अवार्ड कोई ट्रॉफी के तौर पर नहीं बल्कि बिलियन डॉलर का सपोर्ट एक तरह से इन कंपनीज को दिया जाएगा। Department of Health and Human Services यानी H H S COVID virus को कंट्रोल करने के लिए अब ऐसी कंपनीज को अवार्ड देगा जो वैक्सीन डेवलप कर रही हैं। इसके लिए बाकायदा वन बिलियन डॉलर से ज़्यादा का अवार्ड जो है एक तरह से फंड जो है अनाउंस यहाँ पर कर दिया गया है। इसे अवार्ड के तौर पर कहा जा रहा है। ये वन बिलियन डॉलर जो है उन फोर कंपनीज को दिए जाएंगे जो न्यू वैक्सीन के क्लिनिकल ट्रायल्स को लीड करेंगी। वहीं ड्रग मेकर आपको बता दें कि 300 मिलियन डॉलर्स उनको मिलेंगे। ये फंड न्यू मोनोक्लोनल एंटीबॉडी के टेस्ट और डेवलपमेंट के लिए दिए जाएंगे। इसके अलावा कुछ स्मॉल फंड जो है अदर कंपनीज को भी मिलेंगे, यानी जो छोटी कंपनीज हैं उनको भी फंड ज़रूर दिए जाएंगे ताकि वो नई वैक्सीन को डेवलप कर सकें।